नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का आज के इस वीडियो लेक्चर में। आज के इस वीडियो में अपने रीट साइंस में ऑक्सीजन तथा उसके ऑक्साइड तथा नाइट्रोजन से संबंधित प्रश्नों के बारे में बात करेंगे। देखिए साथियों, प्री रीट की जो सीरीज चल रही है अपने नए एप्लीकेशन पर, उसमें लास्ट का जो प्री रीट एग्ज़ाम है वो 15 जुलाई को होने वाला है। तो 15 जुलाई को जो एग्ज़ाम होगा प्री रीट फाइव, उसको आप ज़रूर से ज़रूर अटेम्प्ट करें। बहुत ही अच्छा पेपर होने वाला है और निश्चित ही आपको एक प्रकार से रीट के स्तर का, रीट के सिलेबस के हिसाब से पेपर मिलेगा। तो ज़रूर से ज़रूर दीजिएगा। लिंक एप्लीकेशन का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, ठीक है। इसके अलावा एक चीज़ बताना चाहूँगा, जो आगामी थर्ड ग्रेड भर्ती है उसमें गणित और विज्ञान ये दोनों सब्जेक्ट मैं आपको पढ़ाऊँगा, ठीक है। उसका कोर्स जल्द हम अपने नए एप्लीकेशन पर लॉन्च करेंगे, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। एप्लीकेशन, नए एप्लीकेशन में ही कोर्स को लॉन्च किया जाएगा, साथ में टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज भी उसमें रहेगी। तो बेहतरीन मैटर देने की मेरी पूरी कोशिश करूँगा और कोशिश ये करूँगा कि जो बोर्ड एक प्रकार से विख्यात है कठिन पेपर देने के लिए, उस बोर्ड के पेपर को भी आप बड़े आराम से उन प्रश्नों को कर दें, इस हिसाब से आपको सिलेबस में करवाऊंगा। सारा मैटर आपको साइंस का जो टॉपिक्स आएंगे उनके देने की कोशिश करूंगा। मेरा हंड्रेड परसेंट दूंगा, आपसे भी हंड्रेड परसेंट की मांग करूंगा और निश्चित तौर पे सफलता आपको मिलेगी, इस चीज़ का वादा कर सकता हूं। अगर आप मेरे बताए अनुसार विज्ञान और गणित को पढ़ते हैं, निश्चित आपको सफलता मिलेगी, ठीक है। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं साथियों, इतना ही बोल सकता हूँ अभी के लिए, बाकी स्टार्ट कर लेते हैं। और इससे पहले एक और बात बताना चाहूँगा कि भाई हम, आप ये पूछे, अगर कोई बच्चा सोच रहा है कि क्यों विश्वास करें, तो देखिए रीट 2018, ठीक है, रीट 2018, रीट 2021 और उसके बाद में रीट 2021 में ही एक और एग्ज़ाम हुआ था वो, और कलाम के तीन प्री रीट एग्ज़ाम्स, यानी कि टोटल छः एग्ज़ाम्स में से जो मेरे साइंस के नोट्स हैं उसमें अगर साइंस के हम 20 क्वेश्चंस मानते हैं, भाई 10 पेडागोजी के मानते हैं, 20 में से 18 19 18 19 प्रश्न हर बार आए हैं। तो आप देख सकते हैं किस हिसाब से, किस इंटेंसिटी के साथ आपका सिलेबस तैयार मैं करता हूँ, मैटर तैयार करता हूँ। मेरी कोशिश यही रहती है कि किसी भी बच्चे के साथ धोखा ना हो, उसको जो मैटर दिया जाए वो अच्छा दिया जाए। अब कुछ बच्चे बोल रहे हैं सर फीस भी नाम मात्र रखना, तो देखिए फ़ीस रीट में जो रखी थी, ठीक है, रीट में साइंस की, अकेली साइंस की जो फ़ीस थी जिसमें टेस्ट सीरीज साथ, साथ में थी, उसकी लगभग चार सौ पाँच सौ रुपये फ़ीस थी, ठीक है, और इतनी मैथ्स की थी पाँच सौ रुपये के आसपास। तो कोशिश यही रहेगी कि रीट से एक थोड़ा बहुत ज़्यादा, बाकी लगभग कोशिश करूँगा कि सेम ही रखूँ। एप्लीकेशन वालों से इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन कर लेंगे और कोशिश रहेगी कि फ़ीस कम ही रखें, ठीक है।
कुछ बच्चों के लिए, स्टार्टिंग के कुछ बच्चों के लिए, बाकी तो देखिए थोड़ा बहुत तो करना ही पड़ता है, आप सब लोग जानते हैं मेहनत भी लगती है और निश्चित ही आपको जो अभी प्रश्न दे रहा हूँ इससे भी बेहतर मैटर आपको दिया जाएगा। ठीक है, बोर्ड जिस हिसाब का पेपर देता है उस हिसाब से प्रश्न बनाए जाएंगे, उस लेवल तक पढ़ने की कोशिश की जाएगी। या यूँ कहूँ कि जो चीज़ें बची हुई हैं प्रत्येक टॉपिक में थोड़ी बहुत, वो भी अब आपको हर एक पॉइंट को ढूंढ के अपने को निकालना होगा, तब जाकर के इस बोर्ड के पेपर को हम लोग अच्छे से क्वालिफाई कर पाएंगे। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं, डरने की आवश्यकता नहीं है, ज़रूर से ज़रूर बहुत अच्छे तरीके से करेंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, पृथ्वी पर सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? गलती से भी नाइट्रोजन मत कर देना। पृथ्वी पर सर्वाधिक मात्रा में जो तत्व पाया जाता है वो है ऑक्सीजन साथियों, याद रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण है। ठीक है, यह वायु से कुछ भारी होती है ऑक्सीजन। वायु में नाइट्रोजन के बाद इसकी लगभग 20.29% की मात्रा है साथियों। ठीक है, वायु की बात की जाए, परंतु पृथ्वी पर सर्वाधिक मात्रा में 46.8% इसी तत्व की मात्रा पाई जाती है। पृथ्वी पर पूछा जाए तो 46.80% इसी तत्व की मात्रा है। ठीक है, तो ये थोड़ा सा आप देख लीजिएगा, पृथ्वी पर सर्वाधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है, ऑक्सीजन। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऑक्सीजन की प्रकृति होती है अम्लीय, क्षारीय, उदासीन। देखिए ऑक्सीजन की जो प्रकृति होती है वो उदासीन होती है, यानी कि न अम्लीय न क्षारीय। इसका पीएच मान जो होता है वो सेवन होता है। पीएच मान इसका कितना होता है, सेवन होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर तीन की बात करते हैं और प्रश्न नंबर तीन है ऑक्सीजन से संबंधित सही कथन कौन सा है। ऐसे प्रश्न ये R M S S B जो बोर्ड है वो बहुत ज़्यादा देता है साथियों, तो इन प्रश्नों को अपने को पकड़ना है। और वो ज़्यादा देता क्या, ऑक्सीजन से संबंधित सही कथन नहीं है, नहीं वाले प्रश्न ज़्यादा देता है वो, ये भी थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। पहला है ऑक्सीजन एक प्रबल ऑक्सीकारक है। दूसरा, फ्लोरीन की विद्युत ऋणता ऑक्सीजन से अधिक होती है, इसलिए फ्लोरीन के साथ ऑक्सीजन स्वयं ऑक्सीकृत हो जाती है। तो बिल्कुल बेसिक सी बातें हैं, दोनों ही सही हैं अपनी जगह। ठीक है, इसलिए ऑप्शन आपका एक और दो दोनों सही हैं। ठीक है, कुछ समझाने वाली बात इतनी है नहीं इनमें। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न चार की बात कर लेते हैं। प्रश्न चार है, कृत्रिम श्वसन के लिए ऑक्सीजन के साथ किस गैस का उपयोग किया जाता है? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न, ये भी आपको करवाया हुआ है, हीलियम गैस का। ऑक्सीजन के जो और भी उपयोग हैं, है ना, वो भी साथियों आप लोग देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। आप ये टेस्ट बिल्कुल फ्री में अवेलेबल है, है ना, हमारे नए एप्लीकेशन पर बिल्कुल फ्री में है। एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिएगा, लेफ्ट कॉर्नर में तीन आपको लाइंस दिखाई देंगी, उसके ऊपर क्लिक कीजिएगा, आपको फ्री टेस्ट सेक्शन दिखेगा, उसमें जाकर के टॉपिक वाइज टेस्ट अवेलेबल है, उनको आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। ठीक है, और उसमें सॉल्यूशंस में डिस्क्रिप्शन भी पूरा दिया हुआ है, तो वहाँ से और भी उपयोग आप इसके देख सकते हैं साथियों। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और प्रश्न नंबर पाँच की बात करते हैं।
प्रश्न नंबर पाँच है, सफ़ेद पेंट, औषधि, मरहम आदि बनाने में ऑक्सीजन के किस ऑक्साइड का उपयोग किया जाता है? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न और इसका जो आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? देखिए, जिंक ऑक्साइड है या सिलिकॉन ऑक्साइड है या आपका सल्फर डाइऑक्साइड है या कैल्शियम ऑक्साइड है। तो देखिए इसका उत्तर जो होगा वो आपका रहेगा जिंक ऑक्साइड। जिंक ऑक्साइड का उपयोग जो वो सफ़ेद पेंट, औषधि, मरहम आदि बनाने में किया जाता है, जबकि सिलिकॉन ऑक्साइड का उपयोग जो है, सिलिका ऑक्साइड का उपयोग जो है, सिलिकॉन नहीं सॉरी सिलिका ऑक्साइड पौधे के लिए भवन निर्माण में आदि जो वो इसका उपयोग किया जाता है। इसके अलावा सल्फर डाइऑक्साइड का उपयोग रेशमी, ऊनी, सूती वस्त्र उद्योग, चीनी उद्योग में रंग उड़ाने में भी इसका उपयोग किया जाता है साथियों, ठीक है, और इन उद्योगों में भी किया जाता है। इसके अलावा कैल्शियम ऑक्साइड में सीमेंट, कांच उद्योग में विरंजक चूर्ण बनाने में इसका उपयोग जो वो साथियों किया जाता है। तो जिंक ऑक्साइड इस प्रश्न का उत्तर जो वो साथियों रहेगा। जल गैस कौन सी है? देखिए जल गैस का जो रासायनिक सूत्र है वो है carbon monoxide plus H two, ठीक है। जल गैस या वाटर गैस भी इसको बोलते हैं। यह कृत्रिम गैस है, यानी कि मानव द्वारा बनाई जाती है। इसमें कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन मिश्रित होती है। जल गैस में मेथिल एल्कोहल का निर्माण होता है। C O plus two H two बनेगा C S three W C S three O H, methyl alcohol, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और प्रश्न नंबर सात की बात करते हैं। प्रश्न नंबर सात है, निम्न कथनों पर विचार करिए और सही कथन का चयन करना आपको। पहला कथन है, ऑक्सीजन तीव्र दहन को बढ़ाती है। तो ऑक्सीजन जो है वो तीव्र दहन को, यानी कि दहन हो रहा है तेजी से, उसको और बढ़ा देगी ऑक्सीजन की मात्रा, क्योंकि ऑक्सीजन जलने में सहायक है। फिर अधिक आंशिक दाब पर ऑक्सीजन विषाक्त हो जाती है, बिल्कुल सही बात है। फिर है रॉकेट में ऑक्सीकारक के रूप में द्रव ऑक्सीजन का उपयोग करते हैं, ये भी सही है। ऑक्सीजन रंगहीन गंधहीन गैस है, ये भी सही है। तो सारे कथन सही है, इसलिए ऑप्शन नंबर एक दो तीन चार यानी ऑप्शन चार आपका सही उत्तर साथियों यहाँ पर रहेगा। प्रश्न नंबर आठ है, द्रवित ऑक्सीजन या द्रवित हाइड्रोजन को औद्योगिक स्तर पर प्राप्त करने में प्रयुक्त प्रौद्योगिकी क्या कहलाती है? तो साथियों इस प्रौद्योगिकी को अपन कहते हैं क्रायोजेनिक्स। क्या कहते हैं? क्रायोजेनिक्स साथियों कहा जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न आपका, गहरे समुद्र के गोताखोर निम्न में से किस गैस के मिश्रण का उपयोग करते हैं? तो देखिए हीलियम ऑक्सीजन जो मिश्रण है उसका उपयोग किया जाता है कृत्रिम श्वसन में, और कृत्रिम श्वसन में जो है हीलियम ऑक्सीजन का उपयोग, मिश्रण का उपयोग करते हैं, और गहरे समुद्र में गोताखोर भी इसी का उपयोग जो है वो साथियों करते हैं, ठीक है। प्रश्न नंबर दस की बात करते हैं। प्रश्न नंबर दस है, निम्न कथनों पर विचार करिए और असत्य कथनों का चयन करना है। पहला है एल्यूमिनियम ऑक्साइड उभयधर्मी प्रकृति का होता है, जिंक ऑक्साइड उभयधर्मी प्रकृति का होता है। देखिए दोनों ही जो ऑक्साइड हैं, ठीक है, दोनों ही ऑक्साइड उभयधर्मी प्रकृति के और दोनों ही कथन सही हैं। आपको असत्य पूछा था इसलिए इनमें से कोई नहीं होगा, क्योंकि दोनों ही सत्य कथन हैं, ठीक है। चलिए वैसे एक और पॉइंट बताना चाहूँगा भाई, एल्यूमिनियम और जिंक धातु हैं, और धातु जो ऑक्साइड है वो हमने क्या पढ़ा है कि अम्लीय प्रकृति के होते हैं, <clears throat> अम्लीय प्रकृति के होते हैं धातु ऑक्साइड। लेकिन प्यारे साथियों, एल्यूमिनियम ऑक्साइड और जिंक ऑक्साइड, ठीक है, जैसे कुछ धातु ऑक्साइड अम्लीय तथा क्षारीय दोनों प्रकार के व्यवहार प्रदर्शित करते हैं, इसलिए, ठीक है, इसलिए उभयधर्मी प्रकृति यहाँ पर बताई गई है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर ग्यारह की बात करते हैं। प्रश्न ग्यारह है, निम्न में से असत्य कथन है। पहला, पोटेशियम अत्यधिक क्रियाशील धातु है, इसे खुले में रखने पर यह आग पकड़ लेती है, इसलिए इसे सुरक्षित रखने के लिए आकस्मिक आग से बचाने के लिए केरोसिन में तेल में डुबो करके रखा जाता है। दूसरा, लिथियम, सोडियम तथा पोटेशियम इतनी मुलायम धातु होती है कि उनको चाकू से भी काटा जा सकता है। और तीन है, आयोडीन अधातु होते हुए भी चमकीला होता है। असत्य कथन छांटना है। और प्यारे साथियों देखिएगा, पोटेशियम और सोडियम, पोटेशियम और सोडियम दोनों ही अत्यधिक क्रियाशील धातु, इसलिए दोनों को ही केरोसिन में डुबो करके रखा जाता है। तो सारे कथन बिल्कुल ठीक हैं, तो ऑप्शन इनमें से कोई नहीं आपका बनेगा। एक बात सदैव याद रखिएगा साथियों, आपको कभी भी अपना विश्वास जो है वो टूटने नहीं देना है। एक उम्मीद और विश्वास के साथ और कड़ी मेहनत के साथ अगर आप आगे बढ़ोगे तो निश्चित आपको सफलता मिलेगी। मैं देख रहा हूँ कि ज़्यादातर बच्चे बोल रहे हैं कि सर वो बोर्ड ऐसा पेपर बनाता है, वैसा बनाता है। डरने की कोई आवश्यकता नहीं है, बोर्ड का काम है पेपर बनाना, अपना काम है पढ़ना और पढ़ाना। बेहतर तरीके से हम लोग करेंगे तो निश्चित तौर पे पेपर जो भी आए हम उसको आराम से कर सकते हैं। ये विश्वास रखिए और हम करेंगे, आप डेफिनेटली सक्सेसफुल भी होंगे। ठीक है, चलिए प्रश्न नंबर बारह की बात करते हैं। ऐसी कौन सी धातु है जिसे हाथ की हथेली पर रखने पर वह पिघलना प्रारंभ हो जाती है? ब्रोमीन, सीजियम, पारा और लिथियम। इसका उत्तर होगा सीजियम। सीजियम एक ऐसी धातु है जो हाथ पर रखते ही पिघल जाती है। ब्रोमीन भी, जो ब्रोमीन जो है वो भी हथेली पर रखते ही पिघल जाता है, लेकिन ये अधातु है। ब्रोमीन क्या है? अधातु। अपने को क्या पूछा है? धातु पूछा है। ठीक है, तो गलती से ब्रोमीन मत कर देना, गलती हो जाती कभी कभी। पारा क्या है? पारा एक धातु है लेकिन फिर भी द्रव अवस्था में रहता है। गैलियम और सीजियम, गैलियम और सीजियम का गलनांक बहुत कम होता है, इसी कारण इन्हें हथेली पर रखने पर यह पिघलने लगते हैं। ठीक है, चलिए प्रश्न नंबर तेरह की बात करते हैं। जंतुओं में नाइट्रोजन किसके रूप में पाई जाती है? तो जंतुओं में नाइट्रोजन प्रोटीन के रूप में पाई जाती है। अगला प्रश्न, नाइट्रोजन का गुण नहीं है, रंगहीन, अपारदर्शी, और आगे जो आपके ऑप्शन हैं वो भी बता दूं। तीसरा ऑप्शन है स्वादहीन, रंगहीन, अपारदर्शी, स्वादहीन और गंधहीन। कौन सा इसमें से सही उत्तर होगा? यानी कि नाइट्रोजन का गुण नहीं है तो साथियों नाइट्रोजन अपारदर्शी थोड़ी है, दिखाई देती है अपने को। जब मंचों पर नाटक वगैरह खेले जाते हैं तो वहाँ पर वो जो नाइट्रोजन गैस है वो छोड़ी जाती है और जो धुएं के जो, जो फ्लोर पे जो धुआं दिखाते हैं, बादल से दिखाते हैं, वो नाइट्रोजन के ही तो होते हैं। तो अपारदर्शी तो ये नहीं है, बाकी रंगहीन है, स्वादहीन है और गंधहीन गैस भी है। ठीक है, तो ये तो आप कोई दिक्कत नहीं है। और यह उच्च दाब पर, उच्च ताप और उच्च दाब पर हाइड्रोजन से क्रिया करके अमोनिया एन एच थ्री बनाती है। कौन? नाइट्रोजन गैस। ठीक है, ये भी थोड़ा सा पॉइंट आप याद रखें। चलिए प्रश्न नंबर 16 की बात करते हैं। वायुयान के टायरों में कौन सी गैस भरी जाती है? वायुयान के टायरों में नाइट्रोजन गैस भरी जाती है साथियों, ऑप्शन आपका दो सही रहेगा। ठीक है, इसमें जो अमोनिया होती है, इसमें अमोनिया सॉरी नाइट्रोजन जो होती है, इसमें अमोनिया, नाइट्राइट, नाइट्रेट अम्ल आदि यौगिक बनाए जो साथियों बनाए जाते हैं, किससे? नाइट्रोजन से। और इसको वायुयान के टायरों में, विद्युत के बल्बों में भी भरा जाता है निष्क्रिय वातावरण बनाने के लिए। ठीक है, तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो आप ध्यान में ज़रूर रखें। इसके अलावा अगला प्रश्न आपका, लेग्यूमिनोसी कुल के पादपों में नाइट्रोजन स्थिरीकरण के लिए आवश्यक वर्णक है। तो देखिए जो लेग्यूमिनासी जो पौधे होते हैं, नाइट्रोजन स्थिरीकरण के लिए आवश्यक जो उनमें वर्णक पाया जाता है वो है लेग हीमोग्लोबिन। लेग्यूमिलास, लेगू, लेग्यूमिनोसी से आपका लेग हीमोग्लोबिन उनमें वर्णक पाया जाता है। ठीक है, जो नाइट्रोजन स्थिरीकरण के लिए आवश्यक है, तो ऑप्शन आपका बी सही होगा। इसके अलावा आपका प्रश्न है, नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले सूक्ष्म जीवों की सक्रियता के लिए क्या आवश्यक है? कौन सा जो पदार्थ आवश्यक है? कोबाल्ट, मोलिब्डे, मोलिब्डेनम, आयरन या उपरोक्त सभी? तो उपरोक्त सभी इस प्रश्न का उत्तर होगा। ये सारे प्रश्न एनसीईआरटी के साथियों, याद रखिएगा आप। अगला आपका प्रश्न है, पादप में नाइट्रोजन किस रूप में अवशोषित होती है? अमोनिया, नाइट्रोजन, नाइट्राइट या नाइ नाइट्राइट या नाइट्रेट। तो देखिए पादपों में नाइट्रोजन नाइट्रेट में, नाइट्रेट के रूप में अवशोषित साथियों होती है। पूरा नाइट्रोजन चक्र आपको पढ़ाया हुआ है, उसमें आप आराम से समझ सकते हैं। अब देखिए नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाला, भाई नाइट्रोजन को जैसे पौधे जो वो कार्बन डाइऑक्साइड को सीधे ही वातावरण से ग्रहण कर लेते हैं, लेकिन ऐसा वो नाइट्रोजन के साथ नहीं कर सकते। तो नाइट्रोजन को विभिन्न तत्वों में तोड़ करके, अलग तत्वों में बदल करके नाइट्रोजन पौधों पौधों के द्वारा ली जाती है और नाइट्रोजन को एक प्रकार से नाइट्रोजन का जो पूरा चक्कर होता है उसमें एक जीवाणु होता है, राइजोबियम जीवाणु, जिसका बहुत महत्वपूर्ण संबंध होता है। जो पेड़ पौधे हैं वो राइजोबियम जीवाणु को रहने का स्थान प्रदान करते हैं और वो जो राइजोबियम जीवाणु है वो नाइट्रोजन को, है ना, पौधों को स्थानांतरित करता है। तो इस प्रकार से पौधे और आपके जो राइजोबियम जीवाणु हैं, ठीक है, उन दोनों में सहजीवी संबंध होता है। ये आप ध्यान में रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण है। और नाइट्रोजन स्थिरीकरण में एक प्रकार से सहजीवी जो जीवाणु है, नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाला सहजीवी जीवाणु, वो है राइजोबियम, ठीक है। तो इसका उत्तर जो होगा वो राइजोबियम होगा। चलिए अगला आपका प्रश्न है और इस टेस्ट का लास्ट प्रश्न, निम्न में से कौन सा विनाइट्रीकारी जीवाणु है? राइजोबियम, बेसिलस डीनाइट्रिफिकेशन फिकेंस और नाइट्रोबैक्टर या नाइट्रोसोमोनास। तो इसका उत्तर होगा बेसिलस डीनाइट्रिफिकेंस, ये इसका उत्तर होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। देखिए साथियों, अमोनिया जो होती है उसको नाइट्रोसो नाइट्रोसोमोनास जीवाणु नाइट्राइट में बदलते हैं, फिर नाइट्रोबैक्टर जीवाणु जो है वो नाइट्रेट में इसको बदल देते हैं, ठीक है। और नाइट्रीकरण किसे कहते हैं? अमोनिया का नाइट्रेट में ऑक्सीकरण नाइट्रीकरण जो है वो साथियों कहलाता है। विनाइट्रीकरण बेसिलस डीनाइट्रिफिकेंस, थायोबेसिलस डीनाइट्रिफिकेंस जीवाणु नाइट्रेट को नाइट्रोजन में बदलते हैं, यह विनाइट्रोजनीकरण एक प्रकार से विनाइट्रीकरण आपका कहलाता है। तो इसका जो उत्तर होगा वो होगा बेसिलस डीनाइट्रिफिकेंस, और इसके साथ अगर एक और ऑप्शन में हो थायोबेसिलस डीनाइट्रिफिकेंस, थायोबेसिलस, ठीक है, ये दोनों ही करते हैं। विनाइट्रीकरण, विनाइट्रिकारी जीवाणु जो है वो दोनों ही है, बेसिलस भी है और आपका थायोबेसिलस भी है, ठीक है, थायोबेसिलस, ये भी आप याद रखें। तो ये एक छोटा सा आपका बीस प्रश्नों का टेस्ट था जिसमें ऑक्सीजन और उसके ऑक्साइड, साथ में नाइट्रोजन गैस से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को हमने किया। अगले टेस्ट में हम कार्बन और हाइड्रोकार्बन उस और कार्बन के जो यौगिक हैं, हीरा, ग्रेफाइट, फुलरीन, उनके बारे में भी प्रश्नों को डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए, उम्मीद करूंगा आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। मिलेंगे अगले वीडियो में एक और शानदार टॉपिक के प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।